नमस्कार दोस्तों मैं नीरज कुमार एट कलास एंसी आटी जोगरफी का यह सेकेंड चैप्टर ने हम लोगों ने लैंड के बारे में पढ़ा था और दूसरा क्या है अब हम स्वाइल के बारे में जानेगे कि स्वाइल किसे करते हैं हम जानते हैं कि सबसे थिनेश्ट जो है लेयर जो है आपको स्वाइल ही होता है मिर्दा होती है इसी मिर्दा पर हम लोग क्या करते हैं करते हैं caminho कि हरी लगवा करते हैं हम जानेंगे कि मिर्दा किसे कहते हैं तो ग्रेनी सप्तान्सेज क्या है? बिल्कुल कोवर की हुई रहती है यानि कि दनेदार कोनों की आवरन से क्या होता है? अर्थ सर्फेस क्या है? बिल्कुल धकी हुई रहती है Link to land ये क्या होता है बिलकुल link रहता है किससे land से यानी कि coins से क्या होता है बिलकुल जुड़ी हुई रहती है ville and foreign तो क्या होता है लेंड form क्या है यानी कीv स्थल रूप ही मृरदा के cqo यानी की परकार को निर्धार्द करती है हिंदी भी देख लीजे प्रित्वी के प्रिष्ट पर दानेदार कनो के आवरन की पतली परत मिर्दा कालाती है यह अगर लैंड है पूरा तो यह क्या है दानेदार परत जो होगा इसको हम क्या कहते हैं इसको हम स्वैल कहेंगे ठीक है यह भूमी से निकाटसा से जुड़ी यहाँ पर इटीज कुलोजी लिग टू लैंड यह भूमी से निकाटसा से जुड़ी हुई है तो देख रहे हैं कि भूमी पर तो है ही तो अस्थल रूप मिर्दा के प्रकार को निर्धारित करते हैं ठीक है अब यहाँ देखिए स्वैल इज मेड़ अप और्गेनिक मैटर कहने का और्थ क्या है स्वैल किस किस से बना हुआ है किस किस से इसका निर्मान होता है स्वैल का एक तो और्गेनिक मैटर आपको दिखाई दे रहा है दूसरा क्या दिखाई दे रहा है मिनरल दिखाई दे रहा है और वेदार्ड रोक जो है यह सब क्या है इस से मिल करके बन of minerals and organic matter make the soil fertile क्या है अगर किस किशिच का अगर minerals का right mix मतलब सही मिसरन अगर mineral का और organic matter का कहने का और्थ है क्या जैवपदार्थ का अगर मिसरन अगर अच्छा से है तो वहां का मिर्दा क्या है उपजाओ होगा ठीक है तो मिर्दा कैसे होगा सही मतर से आपको क्या है mineral की चैशिच से हो रहा है उसको को पहाए जाता है उससे पिराप्थ चंचवार क्या है कि की तरहां कि माण ल Lawn तो क्या है होँना की मिर्दा में मिल जाती है यह अप्चाइक की परकिरिय के माध्यम से बनती है तो मिर्दा किशित से बनती है खनीज खनीजों और जयोपदार्तों का सही मित्रन मिर्दा को उपजाओ बनाती है तो मिट्टी को उपजाओ कौन बनाता है तो आपका जयोपदार्त और खनीज तो आपको अगर option में दे कि मिर्दा को उपजाओ बनाने वाला कौन-कौन से कारक है तो आपको option में अगर खनी you don't deny that can be 10 process ii एक तो वेदरिंग होता है जो आपको आपको अप्छाय प्रक üzer a Só लिए तो यह आपको अप्छाय हो गया वेदरिंग समझे वह आप मिनने क्या होता है इतूप थीक है चिर्ट है दूसरे क्या होता है आपको विंड और तीसरे क्या है वाटर वाटर के द्वारा क्या होता है ब्रेक होता है क्या चीज ब्रेक होता है तो आपका रोक ब्रेक होता है यहाँ पे समझी है कि यहाँ पे मान लेते हैं यह रोक है ठीक है यहाँ पे हलका सा गड़ा है मान लेते हैं कि यहाँ पे क्या है गड़ा है यहाँ पे पानी गिरा बार ब से रहे क्या होता है ब्रेक होना सुरू होता है यह विंड का विंड जो है बार बार यहां से टकड़ा रही है तो उससे भी क्या होता है कि उससे भी ठुटना सुरू होता है और तीसरा चीज क्या है यहां पर पानी जैसे पड़ा तो पानी परने के बाद थंडा के समय में क्या होगा जब आइस जम जाता है उस पर भी क्या होता है जब आइस जमेगा तो पानी जब इसमें परा तो थोड़ा कम मत्रा और आइस बना तो यह तो फैलता है आइस बनने के बाद तो इसको क्या होता है ब्रेक करता है इस प्रोसेस को हम क्या करते हैं वेदरिंग यह दूसरा क् आपको erosion, Cinnamon की होता है? इरोजन में किया होता है कि जब चटान जब तूटता है तो रहा उसके चोटे छटे चोटे जब पार्टिक्ल्टस होते हैं वह एक ये जगा ते दूसरे जगा मतलब ट्रांसपोर्ट होते है। मने probateर के ले जाते है अपने साथ तो इसको हम क्या काakte एरोजन और तीसरे होता है दिपोजीशन में क्या होता है ज्रस कव SS एक ढाया होता है तो आपको समझ में शायद आया होगा अब हम देखते है क्या कि पहले हम स्वायल प्रोफाइल रेखते हैं यानि कि मिर्दा परिछेदिका इसको कहते हैं स्वायल प्रोफाइल प्रोफाइल तो स्वायल प्रोफाइल यानि कि मिर्दा परिछेदिका क्या है यह आपका पैरेंट रॉक्स हुगा पैरेंट रॉक्स मतलब क्या कि आपको इसक चंक काते हैं यानि कि यह अभी चंठअ민 के रूप में है बिल्कुल फिर क्या होता है हमने क्या कहा कि वेदरिंग का प्रोसेस होता है अभी यह क्या हुआ quello है टूट करके वेदर्ट रौक मैटेरियल में चेंज हो गया तो क्या हुआ इसको हम हिंदी में कहते हैं अब छाइत चत्तानी पदाथ तो ये क्या होता है उसके बाद क्या होता है कि फिर जो है ये जब weathered rock material होता है वो तूट करके क्या होता है सब स्वैल बन जाता है तो कहने का ओर था सब स्वैल with क्या होता है sand यानि कि बालू होता है silt and clay गाद होता है और उसके साथ clay भी होता है ठीक है तो उप मिर्दा में क्या है एक तो बालू दूसरा गाद, तीसरा क्ले के साथ उप मिर्दा ठीक है तो आपको यह क्या हुआ, यह सब swell profile है, तो एक तो जैसे आपका rock टूटा, टूटने के बाद में weathering का process हुआ, टूटने के बाद में क्या हुआ, यह छोटा छोटा दाना में change हो गया, ठीक है, जैसे sand, tilt, clay, यह सब बन गया, और उसके बाद क्या हुआ, यह top swell humus and vegetation, humus किसक आपका top swell आ गया ठीक है यानि कि उपरी मिर्दा है इस पर क्या होता है कि जैसे vegetation आप कर सकते हैं यह सब यानि कि आपका swell, sand, silt यह सब यहाँ पर रहता है ठीक है तो रहता है और तब हम यहाँ पर क्या करते हैं पेड़ पौधा यह सब लगाते हैं समझ में आया है तो पेड़ पौधा यह सब हम लगाते हैं तो यह क्या होता है इसको हम top swell करते हैं तो सबसे पहले parents rock हुआ यानि कि जनक चटान हुआ जनक चटान के तूटने के बाद क्या होता है वो weathered rock material यानि कि अपछाईत चटानी पदार बनता है फिर जो है यानि कि अप silk and clay इसमें होता है ठीक है यानि कि प्मिर्दा zar kis ko यानि कि बालू गार्वन क्ले के साथ क्या होता है फिर जो है top swell का formation होता है और उस busy में हमस होता है और उस पर vegetation और वेजिटेशन यानि कि मनस्पति के साथ हुमस होता है सबसे उपरी तो इसको हम क्या करते हैं स्वैल प्रोफाइल आगे देखते हैं देखिए स्वैल देखिए तो सबसे पहले हम क्या देखते हैं जनक सैल जैसे एक तो आप देखे स्वैल वो प्रोफाइल देखे आप देखि मतरा परगम्यता यानि कि परगम्यता मतलब इस पर उस पर निरधारित करती है ठीक है यानि कि कौन सा मिटिक इतना परगम है यानि कि transparent है तो देखेंगे डिटरमाइज कलर तो क्या है पेड़ेंट सोख जो है color को निरधारित करती है टेक्शर को निर्धारित करती है, chemical, properties को निर्धारित करती है, mineral content और चवच, तुंगता, ढाल और मिर्दा के संचाय को निर्धारित करते हैं, कि मिर्दा कहां पे जो है, जैसे माल लेते हैं, ढालाने रिया है, तो यहां पे क्या होगा, यहां पे तो बहुत ज्यादा मातरा मे मिर्दा जो है क्या दिरे-दिरे बह करके नीचली ढाल पे यानि कि नीचे जो रहोता है बिल्कुल उस पर जो है प्लेन लैंड पे चला जाता है ठीक है तो यह हुआ आप फिर देखते हैं क्या क्लाइमेट भी बहुत बड़ा रोल प्ले करता है यानि कि जलवायू भी बहुत बड़ा मिर्दा के क्या है मिर्दा के निर्मान में जैसे देखिए अगर मान लेते हैं सिर्फ मिर्दा का निर्मान अगर स्वायल का निर्मान सिर्फ और सिर्फ अगर सिर्फ मिनरल से या आपक में से होता है सभी आपका नेधारित करता है तो घाना कि आप यहां पर हम देखते हैं जलबायू तापमान वर्षा अप्छाय और हुमस का निर्मान की दर परभावित करते हैं ये सब भी क्या करता है मिर्दा को परभावित करता है कि मिर्दा कैसा होगा नहीं तो एक जगा जो मिर्दा पाए जाता है वो दूसरी जगा भी तिसरी जगा भी चौथी जगा भी हर जगा पाई जाती लेकिन ऐसा नहीं होता है वो यह सब पर भी निर्धारीद करता है दूसरा टाइम के साथ भी इसका निर्धारन होता है कैसे समय मिर्दा परिछेदिका की मुटाई को निर्धारीत करता है मान लेते हैं कि बहुत कम तर दिसे time determines thickness of smell profile ठीक है तो समय के साथ जो जो समय बीदता है वैसे क्या होता है कि मिर्दा का मुटाई भी क्या होता है कि वह बनते जाता है समझ में आया अब देखते हैं मिर्दा में वनस्पति जात प्रानी जात और सुक्ष जीव यूमस निर्मान की दर को परभावित करते हैं तो हम बता ही है कि यूमस के निर्मान कैसे जैसे माल लेते हैं पेड़ पौधा या कोई जानुवर मर जाता है ठीक है तो वो क् पति और प्रानी जात्व सुक्ष जीव क्या होता है यह सब के मरने के बाद क्या होता है कि मिट्टी क्या होती है बहुत ज्यादा उपजाओ हो जाती है समझ में आया तो यह सब भी मिर्दा को मिर्दा के फॉर्मेशन में हर चीज में मिर्दा के क्या करता है कि रोल प्ले कर है अब आगे देखिए फैक्टर औफ स्वैल फोर्मेटं मिर्दै के निर्मान के और का रख्या है यह देखिय क्ल क्लाइमत फ्यक्टर यह कह रहा है ठीक है यानि कि climate condition भी क्या है इस पर प्रभावर डालता है मिर्दा के निर्मान पर अब देखिए अच्छा अधर फैक्टर्स आर दा टूपोग्राफी रूल ऑफ और्गेनिक मेटेरियल और टाइम टेकें और दा composition of soil formation तो कहने का अर्थ क्या है कि मिर्दा निर्मान के अनेकरा Bowl मतलब असला किरते यानि कि कहीं पर अस्तल जो है नीचा है कहीं उंचा है यह सब भी क्या है टोपोग्राफी जयोपदार्थ की भूमिका यानि कि जयोपदार्थ हमने बताया जयोपदार्थों की कितनी भूमिका है यानि कि उसमें जो है मान लेते हैं कि वनक्सपति जात या प्रानी जात मान लेते हैं कि मरने के बाद यानि कि पेड़ पोदे की पति स्वाइब करता है यह कारक है ठीक है इंडर अलग अलग अस्थानों में यह भीन भीन है हर जगा एक समान तो नहीं होता है अलग अलग होता है फोर दक प्वयर परम इसन तो समझ में आया होगा कि क्या है स्वैल का फॉर्मेशन क्या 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 कारक पेड़ी पेंड करता है अब देखिए मिर्दा का निमनी करन मतलब क्या होता है डिग्रेडेशन मिर्दा अपर्दन और छीनता मिर्दा संसाधन के लिए दो मुखे खत्रे है अब खत्रा क्या है अब जैसे मान लेते हैं कि न मिर्दाओं का निमनीकरन हो सकता है तो मानों ज है सचेव कर रहा है पंडोंन पौदा यह काहिं कर दिजिए गहायों फिछली काक्छा में और प्रकर्स करते हैं इतना ज्यादा बढ़त जाए हो सकता है कि इतना ज्यादा जो है ना मान लेते हैं कि कोई natural phenomenon हो जिस वज़ा से मिर्दा में क्या होता है मिर्दा को उपजाने की शम्ता fertility जो है कम हो जाती है मिर्दा के निम्रिकरन में सहयक करक वनोन मुलन ठीक है अतिचारन रसायनिक उर्वरको और कितनात्को का अत्यतिक उप्योग वर्ता दुहान भूसकलन और बाढ़ बाढ़ है मिर्दा सम्रिकरन के क्यों हो रहा है डिग्रेडेशन क्यों हो रहा है हम लोग क्या करते हैं वन का क प्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप् और क्या है वर्षा भूसक लेंट्सलाइट और बाड़ ये सब क्या है मिर्दा को क्या कर रहा है छरित कर रहा है ठीक है मिर्दा को नश्ट कर रहा है स्वैल एंड कंजर्वेशन मेजर ठीक है स्वैल इरोजन एंड डिप्लेशन आर दा मेजर त्रियेट तो स्वैल एज ए रिसोर्स बोथ हूमेन और नेचरल फैक्टर कैन लीड टू डिग्रेशन ओफ स्वैल तो क्या है हूमेन और नेचरल फैक्टर क्या है डिग्रेशन कर रहा है यानि कि स्वैल का डिग्रेशन कर रहा है फैक्टर भी लीड टू श्वायल डिग्रेडेशन और डिफोरेस्टेशन यानि कि क्या है वनोनमुलन यानि कि मन को नस्ट कर रहे हैं ओभर ग्रेजिंग ठीक है वरस ऑफ केमिकाल क्या है इतना ज्याद है केमिकल फट्रिलाइजर एंड पेस्टिसाइड रेन वास लैंड स्लाइड एंड फ्लाट तो कहने का और क्या है यह सब फैक्टर तो हम लोग देखे ही हैं तो यह सब क्या है मिर्दा को बहुत ही शरीद कर रही है तो समझ में यह आया होगा अब देखते हैं सम मेथट अब स्वाइल कंजर्वेशन आ लिस्टेड विलो कहने का और क्या है कि अब यह तो मिर्दा को जो है बिल्कुल बरबाद कर रहा है बिल्कुल जो है तहसनास कर रहा है अब हम मिर्दा को कैसे बचाएंगे यानि तो विधी है यानि कि हमको बैग्यानिक पत्ती पर जाना होगा यानि कि हमको बैग्यानिक तरीकों को अपनाना होगा एक मल्चिंग तो मल्चिंग क्या है उसको समझते हैं दबेर ग्राउंड बीट्विन प्लांट इस कौबर भी थे लेयर ओफ और और्गेनिक मैटर लाइ दिये और दूसरे कतार को क्या करते हैं जैसे आलू जैसे रोपा जाता है तो देशते हैं ना क्यारी बनाया जाता है और उपर से यह मिट्टी को जो है चड़ा दिया जाता है और इसमें क्या किया जाता है कि और गेनिक मैटर जो है इसमें भर दिया जाएगा ठीक है और गेनि और देते हैं जिससे क्या होता है इसका मिर्दा को आदरता है रुख जाती इसमें क्या करते हैं परवाल को भर की रहती है कैसे मान लेते हैं कि इसमें भी आप पौधा इसमें भी लगा देते हैं तो पौधा को गुरू होने के लिए तो पानी चाहिए वह तो पूरा तरह से क्या होता है अर्थे पानी को खिश लेता है लेकिन क्या करते हैं यहां पे आप छोटा छोटा प्लांट लगा द लाएगी ठीक है यानि कि यहां का मुश्चर जो है खतम नहीं होगा कारण कि यहां का घीचेगा एक तो और्गेनिक मैटर भड़ा हुआ है तो इससे क्या होता है कि आप क्या करते हैं मने मिर्दा की अधरता रुकी विराती है तो यह आप मल्चिंग समझे होंगे अब देखत इसमें क्या करते हैं इसमें क्या करते है जैसे आगा दिये यहां पह तो यहां पर वाल अगा से क्या होगा आप तो पानी रुकेगी जिससे क्या होता है आप अराम से क्या करते हैं आप प्लांटेशन कर सकते हैं आप क्रॉपिंग यहाँ पर कर सकते हैं तो इस तरह क्या करते हैं आप क्या क्या लगाते है इस्टोन ग्राफ एंड स्वाइल आर यूज्टू बिल्ड बैर गते हैं एकटस्तन की आश fij dollar कंटा इरल ऑफ टों आड़ा। टो यह करता है टोटिकुत सब्सक्राइन तो है हिसको कायता है यह तो उस पर क्या करते हैं पत्रों से घास से या उसी मिट्टी से वहीं मिर्दा से क्या करते हैं इस टाइब से क्या करते हैं पानी को रुखने के लिए जैसे देहात में देखते हैं अक्यारी बनाया जाता है पानी को रुखने के लिए उसी तरह बनाते हैं इसका उप्यों किया जाता है रोधिकाओं के सामने जल एकत्र करने के लिए खाईया बनाई जाती है ठीक है तो यह गड़ा बना हुआ रहा था इसमें पानी रूप जाता है जिसे क्या होता है इस अब को पानी मिलता है नहीं तो पानी जो है सीधे नीचे चला जाता तो आप यानि की कंटर बारियर्यर्स भी समझे होईएगा अब देखिये रॉक डैम यानि की चट्टान बांधन किसको करते हैं रॉक्स आर पाइल अप टू स्लो डाउन दा फ्लो ऑफ वाटर ठीक है दिस प्रिवेंट्स गुलिज्ज आयंड फर्दर स्वायल लॉस क्या है देखिये यह जल के परवा को कम करने के लिए बनाये जाते है य यानि कि जल जो है उपरी परत से जो है जैसे मालने से ढ़लान वाला एरिया है तो जल तो यहां से आएगा तो सरक्ष से नीचे चला जाएगा इसलिए क्या किया जाता है यहां पे रोकने के लिए नाली बनाया जाता है ऐसे ऐसे करके जो है नाली टाइप का बनाया जाता है जिससे क्या हो एक तो मिर्दा का छती नहीं होता है दूसरा क्या है कि जल भी क्या है जल का परवाह भी कम रहता है कम बना हुआ रहता है तो आप इसको भी चट्टान मन्याने की रोक डैम को भी समझेगा टैर्ष मिल्द देखे वीधिकम क्या है ब्रोंड फ्लैट श्टेप और टैरीश आर कीया सोसी पुगाने के लिए उपलफ दो जाए तो क्या होता है चिल आप यहां पिप्चर में भी देख सकते हैं यह आपका क्या है विदिकम करिसी है सबस्ट ओब गाने के लिए सबस्ता है कि स्वाइल इरोजान कम होता है रोट फ्लाट एक्टेप और terrace are made on the steep slope so that flat surface are available to grow crops, ठीक है, they reduce surface runoff and swell erosion, तो क्या करती है, प्रिष्ट्रिय परवा और मिर्दा अपरदन को कम करती है, तो इसको भी आप शायद समझे होंगे, अब आगे आते हैं, तो ये वेदिका फर्म हुआ, तो intercroping, intercroping नाम से ही पता चल रहा है, बीच की फसल उगाना, intercroping का लाता है, मतलब different crops are grown in alternate roads and are sown at different times to protect the soil from rain mass, कहने का अर्थ क्या है, बीच की फसल, बीच में क्या करता है, जैसे यहाँ पर फसल है, उगा हुआ, तो माल लेते हैं कि गेहु है, और यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर सरसो उगा दिये, ठीक है, यहाँ पर गेहु उगा है, और उसके साथ में सरसो उगा दिये, तो यह क्या होता है, इसी को हम क्या कहते है, intercroping कहते हैं, तो वार्थास को क्या कहते हैं, समुझ रेखिये जुताई, यह plowing parallels to the counters of a hill slope, to from a nature barrier for water to flow down the slope, कहने का counter plowing किसको कहेंगे, यानि कि plowing parallel to the counters of a hill slope, ठीक है, जैसे hilly area में देखिएगा, यह ढाल है, तो उस पर क्या होता है, कि इसके parallel, जैसे यह ढाल है, तो फिर इसके parallel हम देखते हैं, क्या करते हैं, जैसे यह ढाल है, तो यहाँ पर जुताई हम कर दिये, यहाँ क्या कर तो देखिए, प्लाविंग परल आ है, तो देखिए क्या कर रहा है, यहाँ क्या क्या करते हैं, हम जुताई हम कर देते हैं यह जुताई हुआ यह मानी ऐसे यह जुताई वाला पाट से है यह आपका मतलब धालान वाला एरिया है तो देखिए क्या कर रहा है प्लाविंग पैरलेल टुदा कॉंटर्स ओफ ए हिल स्लोप टू फॉम ए नेचुरल नेचुरल बैरियर फॉर वाटर टू फ्लो डाउन दा स्लोप समुच रिखिए जुताई किसको कहेंगे एक पहारी ढाल पर समुच रिखाओ के संवांतर जुताई ढाल से नीचे बहते जल क के लिए प्राकिर्थिक औरोध का निर्वान करता है मतलब क्या कि यहां से जैसे पानी आया ठीक है यहां से पानी आ रहा है तो हम यहां पर क्या किया कि यहां पर इसके सामने हम जोताई कर दिए तो पानी तो फिर जो है यह क्या है यह जो है अपने पास पानी जो है क्या कर तो इसको हम क्या करते हैं काते हैं यह आप पिक्चर भी देख लिए तो वह सब तो पानी से रिलेटेट लेकिन यह क्या है यह हवा यानि कि इन दा कोस्टल और रिजन यह कहां होता है कोस्टल यानि कि तटिये और क्या है शुष्क परदेश में होता है रोज ओफ ट्रीज आर प्लांटेड टू चेक दा वींड मूव्मेंट टू प्रोटेक्ट श्वायल कौभा कहने का और्थ क्या है जैसे माल लेते हैं यहां पर जैसे यह पेड़ देख रहा है ना एक कातार म माल लेते हैं कि यह heart यहां पर बहुत तेज हवा यहां पर सखए ऐधी करने के लिए आधको जैसे माल लेते हैं कि यहां क्या है ड्राइ एरिया है यह तटिया इलाका है तो वींड क्या करता है कि एक जगा से दूसरे जगा क्या है कि इस मिट्टी को क्या है उड़ा की ले जाएगा तो यहां पे आप क्रोपिंग अच्छा से नहीं कर पाई पाईएगा लेकिन हम क्या कर करते हैं जैसे हम क्या करते हैं लगा देते हैं पीड़ पौदा इसका तार में अगर लगा देते हैं इसका तर में लगा देते हैं एकदाम यहां पर हम यह सब क्या है पीड़ पौदा लगा देते हैं ठीक है पीड़ लगा देते हैं तो क्या होगा यहां पर यह पेड़ क्या ह उड़के नहीं जा सकता है तो इसको हम क्या कहते हैं रक्षक में लाएं यानि कि तटिये पर्देशों और शुष्क पर्देशों में पौन गती रोकने के लिए देखिए वह सब क्या था वाटर के लिए था सिर्फ वह पानी से छती हो रहा था उससे बचने के लिए वह उपा होगा तो हम क्या क्या जान गए हम यह देखे हैं कि हमारा अगर स्वाइल अगर क्या है कि बेकार बिल्कुल हो रहा है तो उसको हम कैसे स्वाइल को कंजर्ब करने के लिए स्वाइल को बचाने के लिए स्वाइल जो डिग्रेशन में जा रहा है जो डिग्रेट हो रहा है conservation करते हैं मेरा संरक्षन की यह साथ बी दिया है कौन कौन ऊबी दिया है तो हम लोग देखिेます बनाना फिर देखे हैं क्या contest barriers देखे हैं rock dam देखे हैं ठीक है terrace farming देखे हैं फिर देखे हैं क्या intercroping देख लिए और counter plaving देखे तो हम आसा करते हैं कि इस चैप्टर में आपको कहीं से भी अगर दिक्कत आए तो मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर पुछेगा थाइंक यू और मेरे चैनल को लाइक सेंट सेब्सक्राइब जरूर करें